Hello friends, welcome to Pragati Gurukul. आप सभी का Pragati GuruCool चैनल पर बेहद स्वागत है। एंड आज मैं आप सभी के लिए स्वछता पखवाड़ा पर निबंध लाई हूँ। एंड कोशिश करूँगी कि आपको ये निबंध पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप जो मैंने लिखा है वो भी लिख सकते हैं और इससे रिलेटेड अगर आपको जो समझ में आए वो भी आप लिख सकते हैं इस निबंध के लिए। तो चलिए देखते हैं इस निबंध पर क्या है। स्वच्छता पखवाड़े की शुरुआत अप्रैल 2016 में की गई थी। स्वच्छता का उद्देश्य भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालय और विभाग के कार्य क्षेत्रों में स्वच्छता से संबंधित मुद्दों और प्रथाओं पर बल देने के लिए ही स्वच्छता पखवाड़े का आयोजन किया जाता है। स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत स्वच्छता पखवाड़ा एक प्रमुख कार्यक्रम है, जो कि आप सभी को पता है कि स्वच्छता अभियान हमारे देश में चलता ही रहता है और अभी भी चल रहा है। स्वच्छता पखवाड़ा एक सितंबर से पंद्रह सितंबर के बीच मनाया जाता है। हमारे जीवन में स्वच्छता का बहुत महत्व है, इसलिए हम जिस भी स्थान पर रहते हैं हमें वहाँ के आसपास के स्थान पर स्वच्छता रखना चाहिए, जिससे कि हम बीमारी से दूर रह सकें। तो ये तो आप सभी से भी मेरा रिक्वेस्ट है कि हम आप कहाँ ही भी रहते हैं उसके आसपास के एरिया को आप साफ़ रखा करें। कहीं भी ऐसे कचरा ना फेंकिए, प्लास्टिक की चीज़ें ना फेंकिए, जिससे कि वो डिकम्पोज ना हो सके और उससे नुकसान पहुँचे। तो आइए देखते हैं कि स्वछता पखवाड़ा क्यों मनाया जाता है। अगर आपको ये टॉपिक बड़ा लिखने को दिया जाए तो आप सिनॉप्सिस रूपरेखा बना के भी लिख सकते हैं, ऊपर को प्रस्तावना डाल के नीचे की टॉपिक को ऐड करके। तो स्वछता पखवाड़ा मनाने का सबसे बड़ा कारण यह है कि लोगों को स्वस्थ जीवन के साथ साथ स्वस्थ जीवन जीने के लिए भी प्रेरित किया जाए। स्वच्छता पखवाड़े का उद्देश्य जान लेते हैं। स्वच्छता स्वच्छ पखवाड़ा पखवाड़े का मुख्य उद्देश्य लोगों को खुले में शौच करने से रोकना है। वह उन्हें आसपास की साफ सफाई रखने के लिए प्रेरित करना भी है। स्वच्छता पखवाड़े का महत्व। स्वच्छता पखवाड़े का महत्व भारत सरकार के स्वच्छ भारत अभियान का प्रमुख हिस्सा है और इसका मुख्य उद्देश्य देश को स्वच्छ और स्वच्छ बनाना है, स्वस्थ और स्वच्छ बनाना है, सॉरी। इस अभियान, अब आखिरी में आप उपसंहार या कंक्लूजन से आप ऐड करके इस टॉपिक को कंप्लीट कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है अगर हम ऐसे लिखते हैं तो नहीं, हमें नंबर ज़्यादा मिलते हैं। इस अभियान द्वारा स्कूल, कॉलेज, गांव तथा रेलवे तथा पटरियों को साफ करने का उद्देश्य किया गया है। इस अभियान के द्वारा भारतीय रेलवे को स्वच्छ और सुंदर बनाया जाएगा, इसलिए भारतीय रेल ने स्वच्छ स्वछता पखवाड़ा 16 सितंबर से 30 सितंबर तक मनाने की घोषणा की है। स्वच्छता पखवाड़ा के अंतर्गत रेलवे स्टेशन पर प्लास्टिक उन्मूलन तथा रेलवे पटरी को साफ रेल रख रेलवे परिसर को साफ किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आशा करूंगी कि आपको ये निबंध पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.